शनिदेव के नौ वाहन है, फिर भी अक्सर शनिदेव को कोए के ऊपर सवार देखा जाता है। मान्यता के अनुसार शनिदेव की कृपया से कौवा कभी बीमार भी नहीं पड़ता। एक पौराणिक कथा के अनुसार सूर्यदेव की पत्नी संध्या उनका तप नहीं झेल पा रही थी, इसलिए उन्होंने अपनी छाया का निर्माण किया और अपने दोनों बच्चों यम और यमुना को छाया के पास छोड़कर तप पर चली गई। जब तक संध्या की तपस्या समाप्त हुई, तब तक छाया की सूर्यदेव से शनिदेव की प्राप्ति हो चुकी थी। जब संध्या को इस बारे में पता चला तो वह बहुत क्रोधित हुई। हालाँकि तब तक सूर्य प्रभु शनिदेव और छाया का परित्याग कर चुके थे। संध्या और सूर्यदेव के इस व्यवहार से दुखी होकर छाया शनिदेव को लेकर वन में चली गई। जब सूर्यदेव को छाया और शनिदेव के वन में रहने का पता चला तो उन्होंने उन दोनों को मारने के लिए वन में आग लगा दी, जिसके बाद छाया परछाई होने के कारण आग से निकल गई, लेकिन शनिदेव आग में फंस गए, जिसके बाद उनके साथ रहने वाले एक कौवे ने शनिदेव को उस आग से निकाला था। तब से कौवा शनिदेव का प्रिय हो गया। शनिदेव ने कौवे को अपना वाहन बना लिया। दूसरी कथा के अनुसार एक दिन कौवा शनिदेव को लेकर अपने काकलोक पहुँचा। कौवे की माता ने shani को पुत्र संबोधित कर खूब प्यार दुलार किया। कौवे ने अपनी माता से शनिदेव को अपने साथ रखने की प्रार्थना की तो उसकी प्रार्थना करने पर वह उनको साथ रखने के लिए मान गई, जिसके बाद शनिदेव ने कौवे को अपना वाहन बना लिया।